सभी कैंडिडेट्स को मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा दोस्तों कि जब भी आप किसी एग्ज़ाम को टारगेट करते हैं कि ये एग्ज़ाम हमको क्रैक करना है तो सबसे पहले जो ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों, उस एग्ज़ाम के pattern को समझ लीजिएगा, तभी जाके प्रिपरेशन की शुरुआत करिएगा। ज़्यादातर लोग जब एग्ज़ाम में कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में असफल होने का मूल जो कारण है दोस्तों, वो है कि बिना एग्ज़ाम के pattern को समझे ही वो प्रिपरेशंस में लग जाते हैं। यानी ढेर सारा किताब खरीद कर लाते हैं, कोई इंस्टीट्यूशंस ज्वाइन कर लेते हैं और बस सिर्फ पढ़ना ही उनको लगता है कि इतिहास पढ़ना, jharkhand gk पढ़ना, मैथ रीजनिंग पढ़ना ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन हो रहा है, जो कि बहुत गलत ट्रैक में होता है दोस्तों। ठीक है, जब भी आप किसी एग्जाम को फोकस करते हैं कि ये एग्जाम हमको तैयारी करना है, तो हमेशा उस एग्जाम के pattern को समझिए, ठीक है, प्रीवियस ईयर को क्वेश्चंस को देखिए, तभी जाकर तैयारी की शुरुआत करिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि झारखंड में अगर देखा जाए तो JSSC के द्वारा एक वैकेंसी आया हुआ है जो कि है प्रयोगशाला सहायक, यानी इसको इंग्लिश में कहते हैं Lab Assistant की वेकेंसी दोस्तों। तो ये बेसिकली इस वेकेंसी से रिलेटेड सभी जानकारी देंगे दोस्तों, यानी इसमें टोटल वैकेंसीज कितना है। खासकर कुछ लोग उलझन में रहते हैं कि क्वालिफिकेशंस को लेकर, यानी कुछ लोगों का ये कहना है कि सर मेरा फिजिक्स है, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, केमिस्ट्री अप्लाई कर सकता हूँ। बट इसमें कुछ अगर देखेंगे नोटिफिकेशन में तो इसमें कुछ विशेष बातों का ध्यान रखा गया है जो कि होना जरूरी है, तभी आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। तो उससे रिलेटेड वो भी जानकारी देंगे और साथ ही दोस्तों इसका Exam pattern को के बारे में भी चर्चा करेंगे। यानी Exam pattern को लेकर भी कई लोग बहुत सारा कंफ्यूजन में रहते हैं, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं, कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, किस टाइप के syllabus रहेंगे, जो आपका पेपर वन रहेगा उसमें किस स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, टेंथ लेवल के होंगे, ग्रेजुएशन लेवल के, सभी चार चीज़ों के बारे में इस video में डिस्कस करने वाले हैं। तो video को पूरा वॉच करिएगा दोस्तों, आपका सारा कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों video की शुरुआत करते हैं और देखते हैं। देखिए दोस्तों ये वेकेंसी है JSSC में प्रयोगशाला सहायक यानी Lab Assistant की वेकेंसी है और इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन की शुरुआत पाँच तारीख से हो रहा है, यानी पाँच अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत होगा, जो कि चलेगा चार मई तक, यानी अप्रैल मई, एक महीना का लगभग आपको समय इसमें मिल जाएगा। ठीक है, जिन दोस्तों को भरना हो भरिएगा, क्वालिफिकेशंस को देख लीजिए पहले, अगर फुलफिल कर रहे हैं तो भरिएगा। ठीक है, प्रयोगशाला सहायक Lab Assistant छह सौ नब्बे पदों की वैकेंसीज है। ठीक है, टोटल वैकेंसी। ठीक है, इसमें फिजिक्स की बात करें तो दो सौ तीस वैकेंसी आपको सिर्फ फिजिक्स भौतिक शास्त्र में मिलेंगे। वहीं पे रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री में देखेंगे तो दो सौ तीस वैकेंसीज और फिर जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी में अगर देखेंगे तो दो सौ तीस, यानी कुल मिलाकर अगर देखेंगे तो हर में सेम सेम रखा गया है तीनों सब्जेक्ट में, फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में भी और बायो में भी दो सौ तीस तीस करके वैकेंसीज है। ठीक है, अब इसका बात कर लेते हैं कि छह सौ नब्बे पोस्ट है दोस्तों, इसका थोड़ा सैलरी के बारे में बात कर लेते हैं, वेतन के बारे में। तो वेतन आपको अच्छा खासा मिलेगा दोस्तों, लेवल सिक्स का ये जॉब है दोस्तों। ठीक है, मतलब एक अच्छा खासा आपको सैलरी मिल जाएगा, जो कि स्टार्टिंग बेस जो दिया हुआ है पैंतीस हजार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ के बीच आपका सैलरी होगा।
बट इन हैंड अगर देखा जाए तो आपको इन हैंड आप आराम से फिफ्टी थाउजेंड के आसपास आपको आसान मिल जाएगा, ठीक है। फिफ्टी थाउजेंड आपको आसानी से आसपास मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब इसमें बात करते हैं योग्यता को लेकर, यानी क्वालिफिकेशंस को लेकर। तो इसमें साफ और स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है दोस्तों, नोटिफिकेशन को अगर आप देखते हैं तो वहां पे आपको मिलेगा कि बैचलर डिग्री साइंस, यानी दोस्तों साइंस में आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए। स्नातक जो आप पास आउट है वो साइंस स्ट्रीम से। साइंस में किन सब्जेक्ट, देखिए यहाँ पे दिया है फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो। तो मैथ वाले भी साइंस में ही आते हैं, बट यहाँ पे मैथ का कोई वैकेंसी नहीं है दोस्तों, इसीलिए मैथ वालों को मैं स्पष्ट कर दे रहा हूँ, मैथ के आप लोग एलिजिबल नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो वालों के लिए है, ठीक है। और बायो में भी एक टर्म कंडीशन है, वो भी मैं चर्चा कर दूंगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दिया है कि physics and chemistry bio, bio में अगर है तो प्राणी शास्त्र यानी जो बॉटनी है और आपका ये वनस्पति शास्त्र बॉटनी और ये वाला प्राणी शास्त्र जूलॉजी, ठीक है, बॉटनी एंड जूलॉजी वाला चलेगा इसमें। बट इसमें टर्म एंड कंडीशंस दिया हुआ है कि आपका तीन साल, अगर जैसे फिजिक्स नॉर्मली अगर आप फिजिक्स में ऑनर्स हैं, ठीक है, तो ऑनर्स वाला क्या करता है कि जो फिजिक्स में ऑनर्स है वो तीनों साल इस पेपर को पढ़ते हैं अपना फिजिक्स को, ठीक है। और जो सब्सिडरी रहता है, सब्सिडी सब्जेक्ट, वो नॉर्मली आप दो इयर्स पढ़ते हैं, यानी अगर केमिस्ट्री साथ में है तो केमिस्ट्री को आप दो वर्ष पढ़े होंगे, फिर आप फाइनल ईयर में सिर्फ और सिर्फ आपका फिजिक्स ही रहता है। तो वो यहाँ पे कंडीशन है कि किन्हीं दो सब्जेक्ट में आपका होना चाहिए। दो कहने का मतलब जैसे अगर फिजिक्स में ऑनर्स है तो साथ में केमिस्ट्री आप दो वर्ष पढ़े होंगे, तो आपकी फिजिक्स और केमिस्ट्री ये हो गया एक कॉम्बिनेशन। या केमिस्ट्री में अगर आप ऑनर्स हैं तो साथ में फिजिक्स जरूर रखे होंगे, ठीक है, या फिर बायो भी रखते हैं बहुत लोग, तो ये रहा, ठीक है। अगर इसमें ऑनर्स है तो इसमें भी डेफिनेटली आप तीनों वर्ष पढ़े होंगे और साथ में जो सब्सिडी होगा बायो हो या फिर फिजिक्स हो वो भी आप दो साल पढ़े होंगे। बट क्या है कंडीशंस कि दोनों पेपर में, दोनों पेपर कहने का मतलब है जैसे ऑनर्स, फिजिक्स में ऑनर्स है तो इसमें आपका 50 परसेंट मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। और साथ में जो सब्सिडी सब्जेक्ट है, चाहे आपके जब फिजिक्स ऑनर्स है तो केमिस्ट्री अगर सब्सिडी होता है तो वहां पे भी दो वर्ष मिला के आपका 50 परसेंट मार्क्स होना चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, और एस सी एस टी के लिए 45 परसेंट। तो ये एक कंफ्यूजन यहाँ पे क्लियर हो जाइए, ठीक है। अब आते हैं बायो में, तो बायो वालों के लिए क्या है, अगर बॉटनी और जूलॉजी है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा कि इसमें आपका 50 परसेंट मार्क्स दो पिछले तीन साल में हो या दो वर्ष में हो, बट 50 परसेंट मार्क्स होना चाहिए। और साथ ही जो इनमें से कोई एक सब्जेक्ट है तो उसमें भी आपका 50 परसेंट मार्क्स होना चाहिए जनरल वालों के लिए, एस सी एस टी के लिए फिर 45 परसेंट। तो ये दो वर्ष का आपको पढ़ाई होना चाहिए, यानी अगर सेमेस्टर के हिसाब से डिवाइड करेंगे तो छः छः महीना का होगा तो चार सेमेस्टर, ठीक है। तो ये चीज आपका होना जरूरी है दोस्तों, तभी आप भर पाएंगे, ठीक है। इस बात को क्लियर कर लीजिए। माने दो वर्ष इसमें मांगा गया है कि आपका चाहे जो भी सब्सिडी हो, बट उसमें भी आपका दो वर्ष आप पढ़ाई किए हो लगातार, और साथ ही उसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप ऑनर्स को फोकस किए, सब्सिडी को छोड़ें तो सब्सिडी में मार्क कम तो फिर आप पास इसमें एलिजिबल नहीं होंगे, यानी उसमें भी आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी आप भर भर सकते हैं, ठीक है। ये रहा योग्यता। अब आते हैं इसका परीक्षा के स्वरूप के बारे में, यानी Exam pattern के बारे में। बहुत आसान Exam है दोस्तों, एक तरह से कहा जा सकता है।
एक स्टेज का एग्जाम है, वन स्टेज, यानी एक ही स्टेज में पास आउट करके आप नौकरी ले सकते हैं, सीधा डीबी करवाएंगे। तो परीक्षा का जो स्वरूप है दोस्तों देख सकते हैं वन स्टेज, जो कि आपका एक तरह से मेन एग्जाम लिया जाएगा, मुख्य परीक्षा, ठीक है। और एग्जाम आपका सीबीटी मोड में होगा, यानी सीबीटी मैंने कहने का मतलब है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, यानी ऑनलाइन एग्जाम होगा, कंप्यूटर में आपको एग्जाम देना पड़ेगा। और हालांकि कंप्यूटर जो रहेगा वो आपका मतलब ये वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव टाइप के ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। जिस तरह से आप ऑफलाइन मोड में जो एग्जाम देते थे पेपर और पेन पेपर में, तो उसमें भी क्वेश्चंस होता था, उसमें आप रंगते थे, बट यहाँ पे आपको माउस से क्लिक करना है जो राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव ही रहेंगे यहाँ पे भी। अब देखिए, और उसमें जो पेपर का स्वरूप रहेगा दोस्तों देख सकते हैं, पेपर वन और पेपर टू, दो पेपर का होगा। ये फर्स्ट सिटिंग में होगा, ठीक है, ये फर्स्ट सिटिंग में आपका लिया जाएगा, ठीक है, और ये आपका सेकेंड सिटिंग में, एक ही दिन दोनों एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। अगर ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं वैसे स्थिति में अगर अलग अलग दिन होता है, हालांकि नॉर्मलाइजेशन होगा दोस्तों, इसमें नॉर्मलाइजेशन के आधार पर ही आपका मार्क्स डिसाइड होगा, ठीक है। और दोनों पेपर में बता दूं दोस्तों कि दोनों पेपर में कोई नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान नहीं है, यानी आप अगर आप गलत भी हो जाता है कोई उत्तर आपका तो उसमें कोई अंक की कटौती नहीं होगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं पेपर वन में क्या है और कैसे कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए दोस्तों, पेपर वन सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं, पेपर वन जो रहेगा दोस्तों ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है दोस्तों ये आपको सिर्फ और सिर्फ इसमें पास करना है, और इसके लिए जो मार्क्स जरूरी है वो है थर्टी थ्री परसेंट, ठीक है, यानी आपको 33 नंबर इसमें 100 क्वेश्चन है तो 33 क्वेश्चंस आपको राइट करना है दोस्तों, ठीक है। अगर आप राइट करते हैं 33 क्वेश्चंस तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे। और फाइनली जो मेरिट बनेगा आपका, यानी जब आप सेलेक्ट होंगे तो सेलेक्ट आपका दोस्तों आपका पेपर जो रहेगा इसी से, यानी पेपर टू से आप सेलेक्ट होंगे। मेरिट में यही वाला अंक आपका जुड़ेगा, इसका अंक नहीं जुड़ने वाला है मेरिट में। बट अगर यहाँ पे फेल कर जाते हैं तो वो पेपर आपका चेक नहीं होगा, पहले ये वाला पेपर चेक होगा। अगर इसमें आप थर्टी थ्री परसेंट ले आते हैं, क्वालिफाई करते हैं, तब आपका पेपर टू वाला चेक होता है, ठीक है। तो 33% क्वालिफाइंग नेचर का है, जिसमें अगर देखा जाए तो 100 क्वेश्चंस पूछा जाएगा, यानी 100 क्वेश्चंस आपसे पूछा जाएगा। और हर एक क्वेश्चंस में जो अंक मिलेंगे, यानी एक क्वेश्चंस में एक एक अंक का 100 अंक का रखा गया है। तीन घंटा आपको समय मिल जाएगा। तीन घंटा में आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करना है, जिसमें से अगर दो सेक्शंस में इसको बांटा गया है, सेक्शन वन एंड सेक्शन टू में अगर बोल सकते हैं तो सेक्शन वन में अगर देखेंगे तो इसमें रखा गया है सामान्य ज्ञान, यानी दोस्तों जनरल नॉलेज, ठीक है। यहाँ से जनरल नॉलेज से 50 क्वेश्चंस और आपका हिंदी भाषा से 50 क्वेश्चंस। देखिए यहाँ पे इंग्लिश को नहीं रखा गया है, ठीक है। नॉर्मली अगर देखेंगे तो JSSC के बाकी एग्जाम्स में देखेंगे सीजीएल वगैरह में तो पेपर वन में हिंदी और इंग्लिश को डाला जाता है, बट यहाँ पे रखा गया है जनरल नॉलेज के साथ हिंदी भाषा को रखा गया है, यहाँ पे इंग्लिश को नहीं रखा गया है, ठीक है।
तो सामान्य ज्ञान में जो 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे दोस्तों वो बेसिकली देख सकते हैं 1 2 3 4 एंड 5, यानी 5 सेगमेंट रखा गया है। हालांकि इस 5 सेगमेंट में ये उल्लेख नहीं किया गया एसएससी के द्वारा कि किस सेगमेंट से कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, बट ऑन ऑन एवरेज जो होगा दोस्तों हर एक सेगमेंट से मान के चलिए आपका 10-10 क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, ठीक है। किसी में थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा हो सकता है, जैसे किसी में अगर 12 पूछ लिया, किसी में 8 पूछ लिया, ऐसे हो सकता है, ठीक है। बट ऑन ऑन एवरेज हर एक सेगमेंट से 10 ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें से सामान्य विज्ञान, देखिए पहला चीज जो रखा गया वो सामान्य विज्ञान साइंस। साइंस में दोस्तों ऐसा नहीं है, साइंस में सिर्फ और सिर्फ अगर देखेंगे तो नोटिफिकेशन syllabus में जो मेंशन किया है कि दिन प्रतिदिन के अवलोकन से संबंधित विज्ञान के प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी कहने का मतलब है दोस्तों, हम लोग जो डेली यूज के चीजें देखते हैं आज के समय, ज्यादातर चीज चाहे मोबाइल फोन की बात करें, टीवी की बात करें, जो भी चीजें देख रहे हैं ज्यादातर चीज वो साइंस डेवलप चीज है। तो दिन प्रतिदिन के अवलोकन के संबंधित विज्ञान के ही प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी अगर जो मोबाइल फोन बना उसमें किस साइंस का यूज हुआ है, जो चिप होता है ज़्यादातर वो चिप किस चीज़ से बना होता है, किस धातु से बना होता है, तो वैसे ही विज्ञान से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी अगर देखेंगे, अगर आपको पढ़ना हो, स्टडी करना हो, तो ज़्यादातर चीज़ें इसमें फिजिक्स एंड केमिस्ट्री वाले चीज़ ही ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा, बायो के भी कुछ चीज़ें मिलेगा। यानी दोस्तों ये सामान्य विज्ञान, ठीक है। अब आता है दूसरा सेगमेंट जो कि है रीजनिंग, ठीक है। रीजनिंग दोस्तों आप में से ज़्यादातर लोग देखते ही हैं, जानते ही हैं, तो रीजनिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर है jharkhand gk. देखिए यहाँ पे एक चीज़ को मेंशन किया गया है जिसमें अगर देखेंगे तो jharkhand gk के में अगर सारा चीज़ है दोस्तों, यानी अगर देखा जाए तो सीएनटी और एसपीटी एक्ट को अगर छोड़ दें तो बाकी आपका झारखंड का इतिहास भी पढ़ना है, झारखंड का भूगोल, संस्कृति, उद्योग जो भी है सारा चीज़, इकोनॉमी, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और एक चीज़ है कंप्यूटर। देखिए कंप्यूटर में जो दिया है वो फंडामेंटल कंप्यूटर दिया गया है, यानी MS Office, MS Word, MS Excel, PowerPoint से रिलेटेड ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ऑपरेटिंग सिस्टम और इंटरनेट से रिलेटेड चीज यहाँ पे पूछे जाएंगे, यानी बेसिक जो कंप्यूटर के नॉलेज है उसी से प्रश्न रहेगा। और पांचवा सेगमेंट की बात करें जो कि है विविध। विविध कहने का मतलब है दोस्तों मिसलेनियस सेगमेंट, ठीक है। मिसलेनियस में सारे चीज आते हैं। यहाँ पे अगर बात करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों भारत का इतिहास, भारत का भूगोल, भारत का संविधान, भारत की इकोनॉमी या करंट अफेयर्स के चीज़ें यहीं से पूछे जाएंगे। पुरस्कार जितने भी अभी स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चंस हो गया, राजधानी, कैपिटल, मुद्रा, जो भी चीज़ है, ये सारा प्रश्न एक तरह से कहा जा सकता है कि विविध में आपका लूसेंट बहुत ही उपयोगी होगा। तो सारा सिर्फ लूसेंट का विविध वाला सेगमेंट मत पढ़िएगा, यहाँ पे विविध कहने का मतलब है पूरा लूसेंट इसमें आएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और दूसरा जो चीज़ है दोस्तों वो हिंदी भाषा, जो कि यहाँ से 50 प्रश्न पूछे जाएंगे हिंदी भाषा से, ठीक है। 50 में से हिंदी अनुच्छेद यानी अनसीन पैसेज जिसको कहते हैं, तो अनुच्छेद से 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और व्याकरण से 25 क्वेश्चन।
अब देखिए पैसेज जो होता है दोस्तों, बेसिकली पैसेज जो आपको देखेंगे JSSC एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो बेसिकली एक पैराग्राफ टाइप के होते हैं, कुछ कहानी दिए होते हैं और उसके बाद उस कहानी से ही क्वेश्चंस को क्रिएट किया जाता है। यानी आपको कहानी को पढ़ना है और पढ़ने के बाद उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जो कि आपका मल्टीपल चॉइस यानी ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ टाइप के प्रश्न रहेगा। जो राइट आंसर है वो आपको टिक करना है, ठीक है। और इसके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होता है कि दोस्तों आप हमेशा क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद क्वेश्चंस को रीड करिए, उसके बाद पैसेज को पढ़ने की शुरुआत करिए, तो आप आसानी से क्वेश्चंस का जो आंसर है उसको ढूंढ लेते हैं, ठीक है। और हिंदी व्याकरण, व्याकरण में दोस्तों सारा चीज़, ये हमने संज्ञा सर्वनाम, आपका जो भी क्रिया विशेषण है, यहीं से प्रश्न बेसिकली पूछे जाएंगे। तो हिंदी व्याकरण से 25 क्वेश्चंस रहेगा और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, गलत भी हो जाता है तो घबराने की जरूरत नहीं है, कोई अंक की कटौती नहीं होगा पेपर वन में। पेपर टू, इसमें भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, बट पेपर टू में भी एक चीज़ मैं बता दूं दोस्तों, इसमें भी आपका जो मिनिमम है वो आपको 50% अंक लाना पड़ेगा, ठीक है, तभी क्वालिफाई करेंगे इस पेपर में, ठीक है। ये 50% में आप क्वालिफाई कर जाएंगे, इसके बाद जितना ज़्यादा होगा वो आपका मेरिट, मेरिट बनेगा। तो यहाँ से अगर देखेंगे पेपर टू में भी तो डेढ़ सौ प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है, डेढ़ सौ प्रश्न पूछा जाएगा और हर एक क्वेश्चन में आपको दो अंक मिलेगा, इसीलिए टोटल मार्क्स दिया हुआ है तीन सौ अंक, तीन घंटे का समय इसमें भी मिलेगा। और ये जो क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड रहेगा दोस्तों, ये syllabus में मेंशन कर दिया गया है। क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड आपका जो ग्रेजुएशन लेवल है, ग्रेजुएशन लेवल में जो आपका सब्जेक्ट है उसी स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। और जो क्वेश्चंस रहेगा दोस्तों देख सकते हैं, अगर फिजिक्स आपका सब्जेक्ट रहा है तो फिजिक्स से डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप केमिस्ट्री चूज किए हैं तो डेढ़ सौ क्वेश्चन केमिस्ट्री से सिर्फ पूछा जाएगा। और जीव विज्ञान वाले छात्रों के लिए यहाँ पर दोनों सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछा जाएगा। यानी जीव विज्ञान अगर आप चूज करते हैं तो बॉटनी एंड जूलॉजी, वनस्पति शास्त्र और प्राणी जो ये है प्राणी शास्त्र, यहाँ से पचहत्तर पचहत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी डेढ़ सौ क्वेश्चन आपका दो सेगमेंट्स यहाँ पे पूछे जाएंगे। पेपर वन जो है दोस्तों, पेपर वन का स्टैंडर्ड की बात करूं तो यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिख दिया है, पेपर वन का स्टैंडर्ड जो रहेगा वो ग्रेजुएशन स्तर का स्टैंडर्ड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों paper one and paper two, अगर लेकिन मेरिट आपका इसी से डिसाइड करेगा, ठीक है, यहाँ से पेपर टू से, यहाँ से जितने ज़्यादा अंक ले आएंगे आपका सिलेक्शन वहीं से होगा। तो ये रहा दोस्तों जो प्रयोगशाला सहायक का वैकेंसी आया है, टोटल छह सौ नब्बे पदों की वैकेंसी है, उसके बारे में सारा डिटेल्स दिए। जिन दोस्तों को आवेदन करना हो मैं बता दे रहा हूं दोस्तों, ये पाँच अप्रैल से, ठीक है, पाँच अप्रैल दो हज़ार तेईस से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन की शुरुआत हो रहा है, जो कि चलेगा चार मई, ठीक है, चार मई दो हज़ार तेईस तक इसमें ऑनलाइन आवेदन चलेगा। जिन दोस्तों को आवेदन करना हो इस बीच आप लोग जरूर आवेदन कर दीजिएगा, ठीक है। और ये वीडियो और ये जानकारी दोस्तों आप सभी को अच्छा लगा हो और इस प्रकार के और भी आगे अगर JSSC जेपीएससी से रिलेटेड जानकारी चाहते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक और शेयर कर लीजिएगा। Thank you.